Hello everyone, welcome to a class of tybcom 5th Sem. Subject is Financial Accounting, topic is Investment Accounting. Today we are going to solve question number 4, that means lecture number 5. Lecture number 1 introduction है और lecture number 2, 3, 4, 5 sums है। आई बटन में चेक करें बच्चों और डिस्क्रिप्शन में भी लिंक है, वहाँ चेक करें। तो without delay let's start with question number 4. So बच्चों क्वेश्चन नंबर 4 में during the year ending 31 March 17 Mister Virag bought and sold the following 12% debenture of 100 each of Max company. Interest is payable by the Max company on 1 April and 1 October each. अब यहाँ पे तो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है बच्चों, यहाँ पे कोई भी ओपनिंग बैलेंस नहीं है हमारे पास, ये चीज़ को याद रखना क्योंकि कोई इंफॉर्मेशन नहीं है शेयर का, तो ओपनिंग बैलेंस नहीं है, चीज़ याद रखें क्योंकि क्योंकि क्वेश्चन नंबर 1 2 3 में ओपनिंग बैलेंस था तो उस पर इंटरेस्ट निकालना पड़ता था हम लोग को, और यहाँ पे देखो ओपनिंग बैलेंस नहीं है, कंडीशन नंबर 1 है, खाली फेस वैल्यू बता रहा है वो 100 का। और अभी जो कैलकुलेशन है वो नीचे है कि भाई फर्स्ट जून को परचेज हो रहा है, फर्स्ट सितंबर को परचेज हो रहा है, फर्स्ट दिसंबर को सोल्ड हो रहा है, फर्स्ट फेब को परचेज हो रहा है। कोई एक्स इंटरेस्ट है, कोई कम इंटरेस्ट है। एक्स इंटरेस्ट यानी विदाउट इंटरेस्ट, कम इंटरेस्ट यानी विथ इंटरेस्ट। और फिर लास्ट में बोला है book are close on 31 March every year, market price on 31 March 17। अभी तो ईयर एंड में मार्केट प्राइस दिया हुआ है 90 रुपया। मार्केट प्राइस यानी आपके सम के एंड में जब हम लेजर को बंद कर देंगे इन्वेस्टमेंट अकाउंट को, तो वहां पे कॉस्ट अमाउंट आएगा और यहां से आपको मार्केट प्राइस आएगा। तो मार्केट प्राइस और कॉस्ट प्राइस कंपेयर करते हैं और विच एवर इज लोअर के हिसाब से लिखते हैं। तो ये चीज को एंड में समझ में आएगा, तो इसको फिलहाल स्किप करेंगे, एंड में हम देखेंगे इसको पूरा सम होने के बाद। तो पहला हम लोग हमारा फेवरेट वर्किंग नोट ड्रॉ करते हैं, स्टार्ट विथ आपका अप्रैल से कैलकुलेशन है मार्च तक का, तो लाइन उस तरह से हम ड्रॉ करेंगे हमारा डेट का कैलकुलेशन का, फ्रॉम अप्रैल टिल मार्च। ये पहला आपको मंथ लिखना है। मंथ लिखने के बाद एज पर द डेट आप ऊपर इनिशियल लिखते जाएंगे, टिक मार्क करते जाएंगे। तो पहला देखो अप्रैल, फर्स्ट अप्रैल को ही इन्होंने बोला कि भाई ब्याज कैलकुलेशन करना है, बहुत अच्छी बात है। तो फर्स्ट अप्रैल को इंटरेस्ट आए तो मैंने आई लिखना है, और ये हमारे लिए बॉर्डर लाइन होता है, इसको याद रखें। एक तो फर्स्ट अप्रैल बॉर्डर लाइन रहेगा और दूसरा बॉर्डर लाइन रहेगा हमारा फर्स्ट अक्टूबर को। तो इसलिए इसको हाईलाइट कर दिया मैंने, ये बॉर्डर लाइन है क्योंकि हमें डेट का कैलकुलेशन करना है रिवर्स। मंथ जब कैलकुलेट करेंगे मंथ को रिवर्स जाएंगे, तो कहाँ जाके रुकना है तो वो ये आपको याद रहेगा कि यहाँ पे मुझे रुकना है।
सबसे पहले उन्होंने बोला था कि भाई हमने इंटरेस्ट तो लिख दिया, बता दिया, फिर फर्स्ट जून को परचेज है तो फर्स्ट जून परचेज, फर्स्ट सितंबर को परचेज है, फर्स्ट सितंबर परचेज, फर्स्ट दिसंबर को सोल्ड है तो एस लिख दें, फिर फर्स्ट फेब को अगेन परचेज है और थर्टी फर्स्ट मार्च को आपका बुक बंद होता है, यानी यहाँ पे इंटरेस्ट अक्रूड आपको कैलकुलेट करके बताना है एट द एंड. तो ये चीज अगर आपने सही से लिखी तो आपका कैलकुलेशन जो इंटरेस्ट का कैलकुलेशन है सिंपल रहेगा। इंटरेस्ट ट्वेल्व परसेंट निकालना है हम लोग को। तो अब वर्किंग, अब एक्चुअल वर्किंग ड्रॉ करते हैं, कैलकुलेशन कैसा करेंगे हम लोग। पहला यहाँ पे ओपनिंग बैलेंस तो है ही नहीं, तो परचेज से शुरू करना पड़ेगा और ये परचेज पे जो इंटरेस्ट आने वाला है तो रिवर्स कैलकुलेशन बोलते हैं हम लोग, और रिवर्स कैलकुलेशन फर्स्ट जून से, तो फर्स्ट जून लेना नहीं है। हाँ तीस जून होता तो हम जून मंथ कंसिडर करते, मगर फर्स्ट जून है तो जून मंथ कंसिडर करने की जरूरत नहीं है। तो it will be May and April. April का बॉर्डर लाइन पे आना पड़ेगा क्योंकि ये पहली तारीख है। हाँ अगर तीस अप्रैल बोलता ये इंटरेस्ट का डेट तो फिर मैं अप्रैल नहीं गिनता। तो यहाँ पे फर्स्ट अप्रैल बोला है तो हमें दो महीना गिनना पड़ेगा। तो ये जो परचेज फिगर आने वाला जो भी है उस पर जो इंटरेस्ट आएगा वो दो महीने के लिए आएगा। तो पहला तो कैलकुलेशन कर लेते हैं, three hundred into ninety two ex interest है ये, तो twenty seven six hundred ex interest यानी विदाउट इंटरेस्ट, और इसको हाईलाइट किया है मैंने बोल्ड करके, यानी लेजर में हम यही फिगर लेके जाएंगे। हाँ अब इंटरेस्ट क्या कैलकुलेट करना पड़ेगा, मगर इंटरेस्ट फेस वैल्यू पे आता है तो तीन सौ इंटू हंड्रेड जो इनिशियल फेस वैल्यू से मल्टीप्लाई होगा नंबर ऑफ शेयर, तब जाकर आपको फेस वैल्यू मिलेगा, यानी थ्री हंड्रेड इंटू हंड्रेड कितना है बच्चों, थर्टी थाउजेंड आया। और इस थर्टी थाउजेंड पे बारह टक्का आएगा, कितना महीना, दो महीना। अभी बताया मैंने आपको फर्स्ट जून है इसलिए जून हटा दिया, फिर दो महीना रिवर्स मारे, अप्रैल लेना पड़ेगा क्योंकि अप्रैल की पहली तारीख है, यानी पूरा क्रॉस करके जा रहे हैं हम लोग। हाँ अगर तीस अप्रैल होता तो फिर हम एक ही महीना लेते हैं, यहाँ फर्स्ट अप्रैल है इसलिए दो महीना लिया। एक्स इंटरेस्ट यानी इसके अंदर इंटरेस्ट नहीं था तो आप प्लस करके बता दो भाई ये विद इंटरेस्ट हो जाएगा ट्वेंटी एट टू हंड्रेड। इसकी कोई ज़रूरत नहीं है हमें, हमें ज़रूरत है कॉस्ट की, हमें ज़रूरत है इंटरेस्ट की, हमें ज़रूरत है फेस वैल्यू की, ये तीन चीज़ चाहिए हमको। फिर परचेज के बाद अगला स्टॉप आता है हमारा फर्स्ट सितंबर को, फिर से परचेज हुआ हंड्रेड इंटू नाइन्टी फोर कम इंटरेस्ट। अब इसके अंदर इंटरेस्ट है बच्चों, तो आपको कम इंटरेस्ट हंड्रेड इंटू नाइन्टी फोर बताना है, नाइन थाउजेंड फोर हंड्रेड। अब ब्याज निकालना है, इंटरेस्ट निकालना है, इंटरेस्ट हमेशा फेस वैल्यू पे आएगा तो हंड्रेड इंटू हंड्रेड करना पड़ेगा। तो हमें फेस वैल्यू मिला दस हज़ार और दस हज़ार पे ब्याज आया बारह टका पाँच महीने के लिए। महीना कैसा आया, फर्स्ट सितंबर गिनने का नहीं, पहली तारीख है, तो रिवर्स मारो, अगस्त जुलाई जून मई, अप्रैल, कितना महीना है बच्चों? पांच महीना। ऐसा पांच महीना हमने लिखा है यहाँ पे। रिवर्स कैलकुलेशन फॉर इंटरेस्ट, इसको हमेशा याद रखें। तो इस सम घड़ी घड़ी प्रैक्टिस करेंगे तो आपको ये हैबिट बन जाएगी रिवर्स कैलकुलेशन का, और आपको पता चलेगा कि भाई ये महीना लेना है कि नहीं लेना है। पहली तारीख है तो महीने को छोड़ दो, आखिरी तारीख है, जैसा अभी थर्टी फर्स्ट मार्च का हम कैलकुलेशन करेंगे तो यहाँ पे फिर आपको ये मार्च कंसिडर करना पड़ेगा क्योंकि थर्टी फर्स्ट आखिरी तारीख है। यहाँ पे हमने सितंबर को कंसिडर नहीं किया क्योंकि पहली तारीख है, तो आप one two three four five, five तक आ रहे तो ये पाँच महीना आ गया। एनी how come interest है, यानी आपको इंटरेस्ट यहाँ माइनस करके बताना, ninety nine thousand four hundred में से पाँच सौ माइनस किए तो eight thousand nine hundred, eight thousand nine hundred without interest है, और हमेशा यही फिगर हमारा लेजर में जाता है कॉस्ट कॉलम में। तो ये एट थाउजेंड नाइन हंड्रेड चाहिए, पाँच सौ चाहिए, और फेस वैल्यू जो ओरिजिनल फिगर है टेन थाउजेंड वो चाहिए। फिर आप उन लाइन पे आगे चलते हैं बच्चों। फर्स्ट सितंबर माध्य, फर्स्ट अक्टूबर आ गया है, यानी ब्याज निकालना पड़ेगा। तो इंटरेस्ट का कैलकुलेशन हम सम में करते हैं, लेजर में करते हैं। हाँ, इंटरेस्ट का मंथ यहीं पे निकालना पड़ेगा। तो पहली तारीख है, यानी इसको इग्नोर कर दो अक्टूबर को। सितंबर, अगस्त, जुलाई, जून, मई, अप्रैल, कितना महीना है बच्चों? छः महीना। यानी यहाँ पे जो इंटरेस्ट आएगा वो छः महीने के लिए आएगा, ठीक है। अब बैलेंस फिगर पे आता है तो वो लेजर में इजीली समझ में आता है, तो इसको मंथ लिख के छोड़ दो, इसका कैलकुलेशन हम लेजर में करेंगे। तो अब हम लोग समय से आगे चलते हैं। अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर में क्या हुआ बच्चों? सेल्स हुआ, तो हम सेल्स की एंट्री पास कर देते हैं। दिसंबर में सेल्स करेंगे two hundred into ninety five ex interest है, तो पहले तो वो लिख लेते हैं हम लोग two hundred into ninety five nineteen thousand ex interest है, यानी विदाउट इंटरेस्ट है। ये इंपॉर्टेंट पार्ट है, ये लेजर में जाएगा। तो जो लेजर में जाने वाला है उसको मैंने हाईलाइट किया, यानी विदाउट इंटरेस्ट। अब इसमें ब्याज निकलेगा, ब्याज फेस वैल्यू पे निकलेगा, यानी two hundred into hundred twenty thousand, और ट्वेंटी थाउजेंड पे कितना महीने का ब्याज आएगा? तो फेस वैल्यू पे जो अभी इंटरेस्ट आएगा हमारा, ये गाड़ी हमारी यहाँ से शुरू होगी फर्स्ट दिसंबर से, तो रिवर्स कैलकुलेशन है। पहली बात तो दिसंबर को कंसिडर करना है कि नहीं करना है, पहली तारीख है तो कंसिडर नहीं करना है। तो नवंबर, अक्टूबर, अक्टूबर भी कंसिडर कर रहे हैं क्योंकि अक्टूबर की पहली तारीख है, तो पूरा महीना क्रॉस होके जा रहा है। अगर ये अक्टूबर की आखिरी तारीख होती तीस तारीख, तो हम अक्टूबर भी नहीं लेते। हाँ, तो ये सब में याद रखें। बेसिकली आप जितने भी सम करेंगे ना तो महीने का आखिरी तारीख देता हो, मगर ये सब में महीने की उन्होंने पहले तारीख दी, यानी ये महीना भी गिनना पड़ेगा आपको, तो आपके दो महीने आ रहे हैं। और फिगर कितना बताया था मैंने, two hundred two hundred twenty thousand, twenty thousand पे ट्वेल्व परसेंट दो महीने के हिसाब से, तो इट कम्स टू 400 और ये एक्स इंटरेस्ट था तो प्लस कर दो आप, बहुत अच्छी बात है। मगर हमारे लिए इंपॉर्टेंट 19,000 है, 400 है और 20,000 है। सेल्स के अंदर एक कैलकुलेशन बढ़ जाता हमारा प्रॉफिट और लॉस का, तो अब वो कैलकुलेशन कर लेते हैं हम लोग। सबसे पहले फॉर्मूला याद रखें, नंबर ऑफ सिक्योरिटी सोल्ड 20,000 की सोल्ड हुई है। Number of total security, total security है कितना हमारे पास, ये, ये ओरिजिनल फेस वैल्यू चलता है, तो यहाँ से समझ में आया क्योंकि ओपनिंग बैलेंस तो है ही नहीं हमारे पास। ये था हमारा 30,000, फिर ये था हमारा 10 यानी 40,000, उसके बाद सोल्ड आ रहा है ना, तो थर्ट-, 300 इंटू 100 यानी 100 से मल्टीप्लाई करके यहाँ पे लिखा है देखो, यहाँ पे 30,000 और 10,000 यानी कितना हुआ 40,000। तो total number of security 40,000, number of security sold 20,000 और इसका कॉस्ट, कॉस्ट कॉलम में देखो हाईलाइट इसलिए किया था मैंने, आपको यहाँ पे अब समझ में आएगा। तो परचेज वाले ही कॉस्ट कॉलम में जाएगा, यानी 27,600 को 8,900 से मल्टीप्लाई करें तो 31 या 32,000 कुछ आएगा। यहाँ कैलकुलेशन कर लेते हैं हम लोग। तो हमेशा पहले तो हमारा विदाउट इंटरेस्ट फिगर से स्टार्ट करना है, इसलिए हाईलाइट किया, दो जगह काम आ गया हमारा। सेलिंग प्राइस 19,000 है, कॉस्ट प्राइस ढूंढने का फॉर्मूला ये रहा। नंबर ऑफ सिक्योरिटी सोल्ड 20,000, तो लिख लेते हैं यहाँ पे। Number of total security divide करना है 40,000, कैसा है बच्चों 30 और 10 40। और उसी तरह से कॉस्ट 27,600 को 8,900 से प्लस करो, इट कम्स टू 36,500। ये हाईलाइट से समझ में आया कि भाई लेजर में भी यही जाने वाला है और लेजर में डेबिट साइड में ये दोनों है, ये दोनों का फिगर आया 36,500। तो कॉस्ट प्राइस आ गया मुझे 18,250। Now we have to compare selling price is more, that means 750 is my profit figure. और ये 750 की एंट्री आपको लेजर में पास करनी है। तो इस तरह से सेल्स की एंट्री मुकम्मल हुई। तो अब चलते हैं परचेज करेंगे फेब में, फर्स्ट फेब में, ठीक है। परचेज करेंगे फर्स्ट फेब को 150 इंटू 100 भी करना है, 150 इंटू 98। तो पहला हम लोग 150 इंटू 98 कर लेते हैं ताकि आपका कम इंटरेस्ट फिगर मिल जावे। अब इसके अंदर इंटरेस्ट है निकालना है। इंटरेस्ट निकालने का कैलकुलेशन सबसे पहले तो फेस वैल्यू चाहिए, तो 150 इंटू 100 कितना है, 15,000 आया। 15,000 पे 12 टका कितने महीने के लिए, 4 महीने के लिए। कैसा आया मंथ समझो, यहाँ पे फर्स्ट फेब से हमारी गाड़ी रिवर्स मारेगी। फर्स्ट फेब यानी फेब महीना कंसिडर नहीं करना, पहली तारीख है, रिवर्स चलते हैं अभी। चलो जनवरी, दिसंबर, नवंबर, अक्टूबर, क्योंकि पहली तारीख है इसलिए अक्टूबर भी ले रहे हैं हम लोग, तो 4 महीना बना, ठीक है, 1 2 3 4 4, तो इससे 600 आ गया। अब इसको हम क्या करना है बच्चों, माइनस करना है ना, कम इंटरेस्ट है तो माइनस कर लेते हैं। तो आंसर आया 14,100 और ये फिगर हमारा कॉस्ट कॉलम में जाएगा। बहुत अच्छी बात है।
अब क्या बोलते हैं बच्चों, सारे वर्किंग नोट तो हमने पास कर दिए ना। अभी क्या करने का है आपको, ये होने के बाद थर्टी फर्स्ट मार्च को इंटरेस्ट एक्रूड भी बताना है। तो इंटरेस्ट का कैलकुलेशन तो लेजर में करेंगे, महीना गिन लेते भाई कितना महीना। अभी बताया था मैंने आपको, रिवर्स कैलकुलेशन है। वेरी गुड। थर्टी फर्स्ट मार्च लेना है कि नहीं लेना, यहाँ पे लेना है क्योंकि महीने की आखिरी तारीख है यहाँ पे। बाकी सारे कैलकुलेशन में हमने महीना कंसिडर नहीं किया क्योंकि पहली तारीख थी, इसमें थर्टी फर्स्ट मार्च है, लास्ट डेट है, तो ये महीने को कंसिडर करेंगे। मार्च, फेब, जैन, दिसंबर, नवंबर, अक्टूबर, यानी छह महीने का इंटरेस्ट आएगा क्लोजिंग बैलेंस पे। वो भी लिख लेते हैं यहाँ पे थर्टी फर्स्ट मार्च दो हज़ार सत्रह को आपको इंटरेस्ट निकालना है छह महीने के लिए, ठीक है, इसको ध्यान दे। तो महीना इंपॉर्टेंट है और महीना लिख लिए हैं तो अभी सम के टाइम जो भी बैलेंस आएगा उस पर हम निकाल देंगे। तो अब चलते हैं हमारे लेजर की तरफ बच्चों। तो हमारा फॉर्मेट रेडी है लेजर के लिए, पोस्टिंग शुरू करते हैं। वर्किंग नोट हमने डेट वाइज बनाया तो, तो वर्किंग नोट से कॉपी पेस्ट करते जाएंगे और हर वर्किंग नोट में कौन सा कॉलम बनाना है, पहले बोल्ड वाला यानी विदाउट इंटरेस्ट, फिर इंटरेस्ट और face value. First June purchase यानी डेबिट, तो to bank account to first working note से आ रहा है thirty six twenty seven six hundred. देखो ये तीन ही फिगर है। फिर वापस फर्स्ट सितंबर को फिर से परचेज है, फिर से डेबिट साइड लिखते हैं eight thousand nine hundred without interest, हाँ, फिर इंटरेस्ट पाँच सौ और फेस वैल्यू टेन थाउजेंड। फिर हमारा सितंबर के बाद आता है अक्टूबर, इसमें ब्याज निकालना है, बैलेंस पे निकालना है। देखो यहाँ समझ में आ रहा है मेरे पास टोटल कितना है, चालीस हज़ार है, तो चालीस हज़ार पे बारह परसेंट कितने महीने के लिए, छः महीने के लिए, तो इसलिए मैंने हमने वहाँ लिख दिया ताकि यहाँ कैलकुलेशन फटाक से हो जाए। तो it comes to two thousand four hundred, interest मिल रहा है, bank account debit to interest account, यानी क्रेडिट करना है यहाँ पे। देखो ये वर्किंग नोट में टाइम गया हमको, लेजर में टाइम नहीं जाएगा, कॉपी पेस्ट करते जाना हम लोग को, तो इसलिए वर्किंग नोट को अच्छे से समझे बच्चों लोग। क्या बोलते हैं, तीन के बाद चार आता है, फर्स्ट दिसंबर है, सेल्स है, सेल्स हमेशा क्रेडिट में, bank account debit to investment account. अब सेल्स में कौन सा फिगर डालेंगे, नाइनटीन थाउजेंड डालेंगे, फोर हंड्रेड डालेंगे और ट्वेंटी थाउजेंड डालेंगे। और फिर सेल्स हुआ था तो प्रॉफिट और लॉस भी हुआ था, प्रॉफिट की एंट्री डेबिट में, लॉस की एंट्री क्रेडिट में। प्रॉफिट है तो डेबिट में लिखा है हमने, लॉस होता तो क्रेडिट। प्रॉफिट हो या लॉस हो दोनों के लिए पीएनएल अकाउंट ही वर्ड यूज करना है।
फिर क्या बोलते हैं, पांचवे के बाद छठा है, छठे पे परचेज है, परचेज यानी investment account debit to bank account, यानी इन्वेस्टमेंट डेबिट होगा। 14,100, 600, 15,000। ये नंबर याद रखें आप लोग, कौन सा हम लोग को फिगर लेना है। विदाउट इंटरेस्ट, विदाउट इंटरेस्ट हर समय बोल रहा हूँ, कॉस्ट में है विदाउट इंटरेस्ट, और फेस वैल्यू में तो फेस वैल्यू, और इंटरेस्ट तो हम ब्याज कैलकुलेट कर ही रहे। फिर छः के बाद आता है सात, यानी अब बैलेंस निकालना पड़ेगा, यानी सबसे पहले आप फेस वैल्यू को बंद करेंगे। ये आखिरी वाला इंटरेस्ट बैलेंस पे आता है, यानी आपको अब अकाउंट बंद करना है फेस वैल्यू का। तो तीस, चालीस, पचास, फिफ्टी फाइव दोनों साइड लिखेंगे और इससे ट्वेंटी थाउजेंड माइनस कर दे तो आपको क्लोजिंग बैलेंस आएगा थर्टी फाइव थाउजेंड। इस थर्टी फाइव थाउजेंड पे ब्याज आएगा छः महीने के लिए, और सबका इंटरेस्ट तो फिक्स है ट्वेल्व परसेंट, तो थर्टी फाइव थाउजेंड पे ट्वेल्व परसेंट सिक्स महीने के लिए टू थाउजेंड वन हंड्रेड। सो ये बैलेंसिंग फिगर आपका टू थाउजेंड वन हंड्रेड बैलेंस के सामने आएगा। आखिरी डेट में हमने कैलकुलेट किया, ये आपको इंटरेस्ट मिलने वाला क्रूड इंटरेस्ट है हमारा। तो सबसे पहले फेस वैल्यू बंद करें, बैलेंस निकाले, बैलेंस पे ब्याज निकाले, इंटरेस्ट पोस्ट करने के बाद अब इंटरेस्ट कॉलम भी बंद करेंगे। और इंटरेस्ट कॉलम बेसिकली आपका क्रेडिट साइड ही हैवी रहता है, तो दोनों टोटल दोनों साइड लिखें और फिर इसको डेबिट से माइनस करें, सिक्स सिक्स ट्वेल्व सेवनटीन हंड्रेड से माइनस करें, तो ये balancing figure comes to three thousand two hundred. और इसका बैलेंसिंग फिगर भी कहाँ जाएगा, प्रॉफिट एंड लॉस में। फर्स्ट फिर से बोल रहा हूँ, फेस वैल्यू कॉलम बंद करेंगे, फिर इंटरेस्ट कॉलम बंद करेंगे, अब कॉस्ट कॉलम बंद करेंगे, और कॉस्ट का भी 99% डेबिट ही बढ़ा रहेगा, तो डेबिट का टोटल दोनों साइड लेके 19,000 से माइनस कर दें तो आपका आंसर आया थर्टी टू थाउजेंड थ्री फिफ्टी। अब बच्चों ये हमारा फाइनल आंसर है, यानी फाइनल कॉस्ट है थर्टी टू थ्री फिफ्टी। अब इसको कंपेयर करना है मार्केट प्राइस से, और मार्केट प्राइस सम के एंड में लिखा होता आपको, ठीक है, तो वो कंपैरिजन कर लेते हैं कि भाई कॉस्ट थर्टी टू थ्री फिफ्टी है तो मार्केट प्राइस कितना है। तो ये हमारा अब आखिरी वर्किंग नोट बनेगा, valuation closing balance of investment. तो कॉस्ट तो हमने निकाल दिया थर्टी टू थ्री फिफ्टी, बहुत अच्छी बात है। अब मार्केट प्राइस कितना था, ये क्वेश्चन में नब्बे रुपया दिया था। नब्बे रुपये को नंबर ऑफ शेयर से मल्टीप्लाई करना। नंबर ऑफ शेयर कैसा आया, इस थर्टी फाइव थाउजेंड जो क्लोजिंग बैलेंस है, एंड में यही बचा हमारे पास, तो इसको नंबर ऑफ शेयर में कन्वर्ट करने के लिए सिंपली फेस वैल्यू से डिवाइड कर दो। फेस वैल्यू स्टार्टिंग के सम में कितना था, सौ रुपया है ना, सम के टॉप में लिखा था सौ रुपया, तो thirty five thousand divide by hundred, तो दो जीरो कट यानी थ्री फिफ्टी, तो three fifty into ninety is your market price. अब कंपेयर करो, इसका रूल याद रखना हर समय होता है, विच एवर इज लोअर, कौन लोअर है बच्चों, मार्केट प्राइस लोअर है, तो अब हमें ये पहला सम आ रहा है जिसमें मार्केट प्राइस लोअर आ रहा है, तो हम 32,350 यहाँ नहीं लिख सकते, इसके जगह पे आपको लिखना है 31,500। अगर कॉस्ट प्राइस लोअर रहता तो हेडेक ही नहीं है, तो क्योंकि हमारा ledger as it is tally हो रहा था बैलेंसिंग फिगर लिख के। अब आपको मार्केट प्राइस आना है 31,500, यानी अब आपका लेजर डिस्टर्ब होने वाला है, यहाँ पे बैलेंस और अलग से आने वाला है। तो इस वजह से आपको ये कंपेयर करके डिफरेंस निकालना है, और डिफरेंस में आपको बताना है कि भाई 850 का लॉस हो रहा है, क्योंकि हमारा कॉस्ट यानी खर्चा हमारा 32,350 का हुआ और मार्केट में मिल रहा है 31,500, it is a loss of 850। और ये जो 850 का डिफरेंस है इसकी अब एक्स्ट्रा एंट्री पास करनी पड़ेगी। अगर कॉस्ट प्राइस लोअर रहता तो हमें तो कोई हेडेक ही नहीं था, कुछ नहीं पास करना था। अब यहाँ पहला समय मार्केट प्राइस लोअर है, तो मार्केट प्राइस लोअर है यानी अब ये फिगर को आपको चेंज करना है, ये नहीं लिख सकते, इसको अब मिटा देना आप लोग, और इसके जगह पे क्या लिखना 31,500। अब 31,500 आने से क्या होगा, आपका लेजर टैली नहीं होगा, तो इस वजह से 850 आपका लॉस है, वो लॉस आपको यहाँ क्रेडिट में लिखना है ताकि आपका अब लेजर टैली हो जाए। ठीक है, आपके पास कैलसी है तो आप चेक कर सकते हैं। अब आपका 51,350 दोनों साइड आएगा बाय कंसिडरिंग दिस 850। 850 लिखोगे तब जाके टैली होगा, नहीं तो एक्चुअली यहाँ पे 32,350 था, वो हटा के हम 31,500 लिख रहे हैं ना, तो जो डिफरेंस है वो डिफरेंस भी वही जगह पे लिख दो, हेडेक ही नहीं है। तो ये चीज आपको याद रखनी है, मार्केट प्राइस दिया है तो कंपेयर करें हर सम में, और which ever is lower, lower याद रखें, जो छोटा है वो फिगर लिखें। ये सम में 31,500 लोअर था, तो लोअर होने की वजह से अमाउंट बदल गया, अमाउंट बदल गया तो टैली नहीं होगा, तो इस वजह से जो डिफरेंस है वो डिफरेंस आपको क्रेडिट में ही लिखना है। बेसिकली क्रेडिट ही आपका डिफरेंस आने वाला है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है ये सम के अंदर, इसको ध्यान देना आपको। इसलिए बोला मार्केट प्राइस अगर सम में दिया है तो ध्यान देना आपको कंपेयर के टाइम पे एंड में, तो एंड में पूरा आपका सम देखो चेंज हो गया। तो बच्चों ये बहुत इंपॉर्टेंट सम था मार्केट प्राइस के हिसाब से, और कम इंटरेस्ट एक्स इंटरेस्ट तो हम कर ही रहे हैं, और महीना फिर से बोला और रिवर्स कैलकुलेशन को सीखना है आपको। तो वर्किंग नोट को थोड़ा पॉज रिवाइंड करके एक दो बार देखेंगे तो इजीली समझ में आएगा। और, और बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप खुद नोटबुक में सॉल्व करें, कि जब तक आप सॉल्व नहीं करेंगे आपको समझ में नहीं, आप कितना भी बार वीडियो देख लो आपको चैप्टर नहीं समझ में आएगा अनलेस एंड अनटिल आप इसको खुद से सॉल्व नहीं करते। तो बच्चों प्लीज़ इसको खुद से नोटबुक में लिखने की प्रैक्टिस करें। होप सो क्वेश्चन नंबर 4 समझ में आ रहेगा। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में जल्दी मिलेंगे। Thank you, thank you for watching the video. God bless you.